दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि आप अपने फ़ोन में आने वाली सभी incoming call को कैसे बंद कर सकते हो। दोस्तों, आपके फ़ोन में नेट चलेगा, आप किसी को कॉल कर पाओगे, लेकिन दोस्तों आपके फ़ोन में कोई भी कॉल नहीं आएगा, आपको कोई भी कॉल नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों, कैसे आप incoming call को बंद कर सकते हो, चलिए दोस्तों हम आपको वीडियो में बताते हैं। बट दोस्तों उससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। चलिए फिर शुरू करते हैं। सो गाइज, इसके लिए सिंपल आपको डायल पैड को ओपन करना है एंड यहाँ पे आपको टाइप करना है star one two one star. उसके बाद में यहाँ पे आपको एक ऐसा नंबर डाल देना है जो नंबर बंद रहता हो, स्विच ऑफ हो। अगर आपके पास कोई ऐसा नंबर है जो हमेशा बंद रहता है तो आप उस नंबर को डाल दो, यानी कि यहाँ पे आपको कोई गलत नंबर डाल देना होगा। और अगर आपके पास ऐसा कोई नंबर नहीं है तो सिंपल आप यहाँ पे इसके बाद में one two three four five six seven eight nine zero इतना टाइप करो, दस अंक हो गया है। फिर उसके बाद में हैज लगाओ, फिर इसको आप अपने उसी सिम से डायल कर दो जिस सिम पर आप incoming call को बंद करना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं डायल कर देता हूँ। सो गाइस, जैसे आप डायल करोगे यहाँ पे आपके सामने पॉपअप आ जाएगा, कॉल फॉरवर्डिंग रजिस्ट्रेशन हुआ सक्सेसफुल। तो सक्सेसफुल दोस्तों अभी आपके फ़ोन में incoming call बंद हो चुका है। अभी आप यहाँ पे ओके करेंगे। अब दोस्तों आपके फ़ोन में किसी का भी कॉल नहीं आएगा, राइट। अब बेसिकली इससे हुआ ये है कि आपके नंबर पे कॉल फॉरवर्डिंग एक्टिवेट हो चुका है। आपके पास कोई भी कॉल करेगा तो जो नंबर आप डाले हैं उस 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 नंबर पे कॉल जाएगा एंड वो नंबर आपका बंद होगा, या तो गलत आपने एंटर किया होगा तो उसको गलत बता देगा, आपके पास कॉल नहीं आएगा, राइट। सो इसका यही मैकेनिज्म है, ऐसे ही वर्क करता है। तो चलो दोस्तों मैं अब आपको चेक करा देता हूँ, अपने पास कॉल करता हूँ। तो अभी दोस्तों मैं अपने पास कॉल करता हूँ, right।
The number you have dialed is invalid. Please check the number you have dialed. आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अमान्य है। कृपया डायल किए गए नंबर की जांच कर लें।
सो गाइज, आपने देख लिया, मैंने दूसरे फ़ोन से अपने पास कॉल किया तो यहाँ पे दोस्तों मेरे पास कॉल नहीं आया। इसमें बता दिया गया कि डायल किया गया नंबर गलत है, आपको दोस्तों कोई भी कॉल नहीं कर पाएगा। एंड दोस्तों आपके फ़ोन में नेट चलेगा, आराम से आप यहाँ पे इंटरनेट का यूज़ कर पाओगे और यहाँ पे दोस्तों आप किसी को भी कॉल कर पाओगे, राइट। सो गाइज, अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि आपने जो incoming call को बंद किया है, अगर आप incoming call को चालू करना चाहो तो कैसे आप वापस से अपनी incoming call को चालू करोगे, ये हम आपको बता देते हैं। इसके लिए सिंपल आप डायल पैड को ओपन करेंगे एंड सिंपल यहाँ पे आप एक कोड डायल करेंगे double hash two one hash. So जैसे आप इस कोड को यहाँ पे डायल करोगे अपने सिम से तो यहाँ पे दोस्तों कॉल फॉरवर्डिंग सक्सेसफुली जो एक्टिवेट हुआ है वो दोस्तों इरेज हो जाएगा, राइट। ऐसा पॉपअप आ जाएगा, आप ओके कर देंगे। अब दोस्तों आपके फ़ोन में जो incoming call था वो चालू हो चुका है। अब आपके पास कोई भी कॉल कर पाएगा, आपके पास incoming call आएगा। अब दोस्तों मैं फिर से कॉल करके आपको चेक करा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं दूसरे फ़ोन से अपने पास कॉल किया हूँ, आप देख सकते हो सेम वही नंबर है। तो अभी आप देख सकते हो मेरे पास कॉल आ चुका है, राइट। सो गाइज, इस तरीके से आप अपने फ़ोन में incoming call को बंद कर सकते हो एंड चालू कर सकते हो। ओके गाइज, तो मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप अपने फ़ोन में incoming call को बंद कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करो। चलिए गाइज, हम आपसे मिलेंगे अगले किसी न्यू वीडियो के साथ। अब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।